Guys, आज हम सीखने वाले integration by parts rule हम कैसे याद कर सकते हैं by trig तो अगर हमारे पास कोई दो functions हो, u and v और उनका हमें integration करना हो तो वो simply होता है, हम क्या करेंगे, u जो है, u को हम बाहर लिखेंगे और यहाँ पे integration by v करेंगे आगे यहाँ पे कहीं पे same ही करेंगे, u dash लिखेंगे, अभी u के बदले और बाकी same लिखेंगे, v dx अब यहाँ पे integral of v dx है, यहाँ पे भी integral of v dx है यह जो v dx है, इसको bracket में नहीं रखेंगे, इसको bracket में हम रखेंगे यहाँ पे और जब हम इसको bracket में रखेंगे तो यहां पर dx लिखेंगे अब देखो, यहां पर sign का है positive, आगे negative आएगा और यहां पर एक integration रखना है बस this is your integration by parts rule